नमस्ते किसान भाइयों, मैं Dr. Sunil Singh। तो आज मैं आपके सामने दो गाय लेके आया हूँ। एक ये भी, ये भी गाय है, अब मान के चलिए इसका भी लगभग, लगभग पाँच क्विंटल के करीब बॉडी वेट होगा। और अगर दूसरी गाय भी बताऊँ तो इसका भी वजन जो होगा लगभग साढ़े छः, सात, साढ़े सात क्विंटल के बीच में होगा। तो मैं क्यों इन दोनों गायों को दिखा रहा हूँ, वो जो गाय है वो थोड़ा ज़्यादा दूध दे रही है अभी, और अभी ये कम दे रही है। अभी तो ये छः सात महीने हो गए इसको बच्चा दिए हुए, तो ये अभी कम दूध दे रही है, इस हिसाब से बारह के जी दूध दे रही है। बट मेरा जो क्वेश्चन एक अराइज होता है कि हमारी दो तरह की गायें हैं, एक का वजन पाँच क्विंटल के करीब है और एक का वजन सात क्विंटल के करीब है। तो मतलब हम अगर फीड अगर हम उसकी निकालते हैं हम, तो फीड कैसे निकालते हैं, बॉडी वेट के हिसाब से। बॉडी वेट के हिसाब से अगर फीड निकालते हैं तो एक के जी बॉडी वेट पे हमें सात सौ ग्राम दाना देना होता है, फीड देनी होती है। तो मान के चलिए वो जो बड़ी वाली गाय है दो क्विंटल ज़्यादा है, तो मान के चलिए ये डेढ़ के जी फीड एक्स्ट्रा खाएगी अपनी बॉडी वेट को मेंटेन करने के लिए। दूध का हम बिल्कुल भी इसमें रोल नहीं लेके आ रहे हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि आपका पर डे का डेढ़ के जी का एक्स्ट्रा दाने का नुकसान हो रहा है, तो वो कैसे बचा जाए, तो हम उसमें जेनेटिक वे में उसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो मैं बता दूं कि जेनेटिक वे में अगर आपको चूज़ करना है कि कौन सी गाय आपके लिए बेस्ट है जिसमें आने वाली बच्चा का जो वजन है वो कम हो, तो उसमें हम चूज़ करते हैं दो ट्रेट्स पे हम काम कर सकते हैं, दो चीज़ों पे। वो है बॉडी वेट कंपोजिट। जब भी आप साइड डायरेक्ट रीड करते हैं तो उसमें जो है कंफर्मेशन के अंदर आता है बॉडी वेट कंपोजिट और दूसरा आता है स्टेचर। अगर स्टेचर की बात करता हूँ करता हूँ तो स्टेचर अगर टॉल स्टेचर है तो आने वाली बच्चा का हाइट जो है बढ़ेगी, अगर हम वो शॉर्ट स्टेचर है तो आने वाली बच्चा की हाइट कम होगी। दूसरी अगर बात करता हूँ बॉडी वेट कंपोजिट, तो बॉडी वेट कंपोजिट अगर माइनस में है प्लस में है, तो अगर एक का मतलब होता है फोर्टी पाउंड्स, मतलब चालीस पाउंड होता है एक। अगर वो माइनस एक है तो उसका मतलब हुआ कि माइनस चालीस पाउंड उसके आने वाली बच्चा का वजन एवरेज से कम रहेगा। अगर प्लस चालीस, प्लस एक है तो उसका आने वाली बच्चा का वजन प्लस चालीस पाउंड एक्स्ट्रा होगा, मतलब अठारह के जी का डिफरेंस आएगा जब हम केजी में कन्वर्ट करते हैं। तो, तो सीधा सीधा हम बता सकते हैं कि अगर माइनस एक वाला बॉडी वेट वाला बुल आप यूज़ करते हैं तो आने वाली जो बच्चा है एवरेज से अठारह के जी कम होगी। तो इस तरह से आप मान के चलिए उसी तरह से आप अच्छे से बुल चूज़ कर सकते हैं जिससे आने वाली बच्चा आपकी कंपैक्ट रहे, कम बॉडी वेट में है और ज़्यादा दूध दे सके। इसको भी आप और तरीके से भी आप देख सकते हैं कि अगर आपको पहचानना है किस बुल की बच्चियां जो हैं ज़्यादा फीड आपको सेव करवा के देगी, तो आप हम क्या कर सकते हैं, आप सी डी सी बी में किसी भी बुल को सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आप A B S bull search में जाएँ, जो भी बुल है जीनोमिक सिलेक्शन होना चाहिए, जीनोमिक टेस्टेड होना चाहिए, उसका जो नैब कोड है उस पर डालें। नैब कोड को सर्च करते ही उसमें यूएसए का प्रूफ आप देखें, उस प्रूफ के अंदर आपको देखना पड़ेगा फीड सेव्ड। तो फीड सेव्ड एक ऑप्शन आता है वहाँ पे, तो फीड सेव्ड देख सकते हैं, तो वो पाउंड्स में दी जाती है। तो किसी बुल का ढाई सौ पाउंड्स होता है, किसी का दो सौ पाउंड्स होता है। तो मान के चलिए कि उस पाउंड्स को हम कन्वर्ट करेंगे केजी में, तो उसको डिवाइड करना पड़ेगा टू पॉइंट टू के साथ। तो अगर दो सौ पाउंड के करीब है तो आने वाली जो बच्चा का जो फीड सेव करेगी तो वो 80 केजी के करीब होगी। तो मान, मान के चलिए साल भर में वो 80 केजी फीड कम खाएगी। अगर 100 केजी फीड कम खाती है, हमारे 40 रुपये पर केजी का फीड का दाने का प्राइस आता है, तो मान के चलिए 4000 का एक गाय से हमने सेव किया। और आपके पास 100 गायें हैं तो आप मान के चलिए कितना आप सेव कर सकते हैं पर ईयर में उस गाय से, सिर्फ FeedEfficiency के बेस पे ही। तो इस तरह से एक अच्छा genetics सेलेक्ट करें और अच्छा ही काम करते रहें, अच्छा ग्रोथ करते रहें, डेफिनेटली अच्छा ही होता रहेगा। धन्यवाद।